तमाटर सुप बनाने की सामगरी है 4 तमाटर 1 टीस्पून जीरा 1 टीस्पून राई 1 टीस्पून हिंग 1 टीस्पून हल्ली पाउडर नमक स्वाधा नुसार 1.5 काप शुद्ध घी 1 टीस्पून शककर 1 टेबलस्पून उडद डाल आदा कब बारिक कटा हुआ धनिया, बारा कड़ी पत्ते और खाने का रंग इच्छा अनुसर स्वादेश टमाटर सूप बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर चार टमाटर पानी में करीबन 15 से 20 मिनिट टक पकाईए जब पानी में उबाला जाए तब गैस बन करके इसे 10 मिनिट थंड़ा होने के लिए ऐसे ही रख दे जब ये टमाटर थंड़े हो जाए तब इनके छिलके निकाल दीजिए अब ये छिलके निकाले हुए टमाटर मिकसर पॉट में डालिए और इसकी अच्छी सी प्यूरी बना लीजिए एक नॉन स्टिक पैन में शुद्ध घी गरम करने के लिए रखिए जब ये घी गरम हो जाए तब उसमें राई, जीरा, हिंग, उड़त दाल, कड़ी पत्ते और अंत में टमाटर की बनी हुई प्यूरी डालिए इसमें उपर से थोड़ा सा धनिया भी डाल लीजिए और खाने का रंग भी मिला लीजिए खाने का रंग इच्छा नुसार है, अब इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए जब इस मिश्रन में उबाला जाए, मतलब हमारा टमाटर का सूप तयार हो गया है ली तरह से भी मिला लीजिए मतलब हम आ हिस खना लीजिए का स्वां भी मिला झाल झाल